क्योंकि इंडिपेंडेंस डे का टाइम नस्दीक है इसलिए मैंने सोच जा इस वीडियो को बनाया जाए हाउ तो गेट फिनांशल फ्रीडप इन सिंपल स्टेप्स फर्स्ट सबसे पहले आपको अपनी करन्ट फिनांशल सिच्वेशन को अनलाइस करना होगा क्या आपके एसेट से क्या आपकी लायलिटी से हों क्या आपकी नेट वर्थ है सेकर्ड आप अपने एकस्पेंसे को ट्रैक करिए जो भी डेली एकस्पेंसे होते हैं क्या आपके फिक्स्ट एकस्पेंसे हैं कौन से आपके विरियेबल एकस्पेंसे हैं ताकि मन्त के आंड में अगर हम variable expenses को कुछ cut short करके savings करना चाहें तो हम कर सकते हैं थर्ड हम बात करेंगे कि जो भी आपके debt है उनको manage करिए debt जितना जल्दी आप खतम कर पाएंगे उतना ही आप जादा savings कर पाएंगे उतना ही जादा investments कर पाएंगे फोर्थ हमेशा अपने goals और target सेट करिए हम बात करेंगे कि आपके पास एक emergency fund होना चाहिए जो आपके तीन से छह महीने के expenses को cover कर सके that can be in your bank account or that can be in a liquid fund में हो सकता है उसके पात health insurance for the family is must आपको पूरी family के लिए health insurance लेना चाहिए and साथ में term insurance for the earning member means कि जिस पर आप financially dependent है केवल उसी के लिए term insurance लेना चाहिए और किसी के लिए नहीं लेना चाहिए उसके बाद हम बात करते हैं कि जब भी आप investment करें तो choose the right option कभी भी पडोसी की requirement या print के requirement के according आप अपना investment option चूज ना करें आप अपना investment option अपनी requirement के हिसाब से चूज करें उसके बाद हम बात करेंगे start as early as you can जितना जल्दी आप earn कर रहे हैं उतना जल्दी आप savings और investment करें ताकि आपके future goals फुल्फिल करने में बहुत health मिले कि क्योंकि power of compounding में जितना time duration आप देते हैं उतना जादा प्रेट कर पाएंगे last but not the least create a secondary income source आप एक secondary income source बनाइए ताकि आपको lifelong काम नहीं करना पड़े बस आप dividend income rental income वो लेते जाए और आपके expenses चलते जाएंगे और जो भी आप काम कर रहे हैं वो अपनी happiness के लिए करेंगे अगर आपको कोई भी financial planning related कुछ भी query है या आप अपना comprehensive financial plan बनवाना चाहते हैं तो आप financial friend team से contact कर सकते हैं we will help you to get financial freedom thank you